yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूँ योग की एक नई जानकारी। लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारी जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। यह जानकारी कल के न्यूज़पेपर में आई हुई थी। लिखा हुआ है, कुमायूं के राजकीय आयुर्वेदिक अस्पतालों में जल्द ही रोज सुबह योग की कक्षाएं लगेंगी। यहाँ पर आप नीचे पढ़ेंगे तो लिखा हुआ है, दरअसल इन सभी अस्पतालों को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाया जाएगा। इन सेंटरों के माध्यम से ब्लड शुगर, गर्भवती की जांचें, हीमोग्लोबिन टेस्ट आदि भी निःशुल्क किए जाएंगे। इसके लिए अस्पतालों में बाकायदा लैब भी स्थापित की जाएगी। केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत योजना के तहत राज्य में 60 राजकीय आयुर्वेदिक अस्पतालों को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाया जाना है, जिसमें से ऊधम सिंह नगर और अल्मोड़ा जिले में छः छः, नैनीताल और चंपावत जिले में चार चार, पिथौरागढ़ में दो और बागेश्वर में एक राजकीय आयुर्वेदिक अस्पताल शामिल हैं। यूनानी एवं आयुर्वेदिक चिकित्सा विभाग को इन अस्पतालों को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने का काम मार्च 2021 तक पूरा करना है। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनने वाले आयुर्वेदिक अस्पतालों में योग प्रशिक्षक रखे जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको कुछ बातें स्पष्ट करा दूं, यह जानकारी उत्तराखंड से है। अभी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, अंडमान निकोबार आदि कुछ जगह पर आप देख पा रहे होंगे हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के अंतर्गत योग प्रशिक्षक की भर्ती आती हैं। तो अब उत्तराखंड में भी योग प्रशिक्षक की भर्ती आने वाली है, लेकिन मानदेय वही रहेगा, ध्यान रखिएगा। मानदेय जो है वह ढाई सौ रुपये पर डे के हिसाब से आपको मिलेगा। जितने सेशन आप लेंगे उतनी आपको सैलरी मिलने वाली है। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।